तो हेलो वेलकम टू याट अनौद एपिसोड आपको पता है तब बेस्ट पार्ट मुझे इतने सारे फीडबैक्स आ रहे हैं मेरे विलोग्स को लेखे मुझे बहुत अच्छा लगता है कोई कभी फीडबैक लेता है मतलब कोई जैनुवेनली आपको देख रहे हैं बच्छा मूड में नहीं हैं आज हम बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं तो अगर कंटेस्टेंट के बारे में बात करें तो सबसे पहले वह बढ़ा है मंचे लगता है एक मिनिट में कोई लड़की अगर पांच जार एक्सप्रेशन दई सकती है तो वह मनारा वह इतना मतलब ऐसे बात करती है मुझे समझ ही नहीं तो वाई थिक है बहुत ज़्यादा एक्स्प्रेसिव है वो वाई फेस ऐसा उनकी एक्स्प्रेशन सही से वन में आजाता है कि वो कहने के अवाली है सबका अपना अपना ओपीनिन हो सकता है वकॉस बिग बॉस लवर मैं फर्स सीजन से बिग बॉस की डाय हर्ट फैन हूँ और ओनेसली मेरी लाइफ का वन ओफ दस सबसे बड़ा सपना है कि मैं बिग बॉस घर में जाओं क्योंकि मुझे लगता है मुझ में वो एलिमेंट है कि मुझे बिग बॉस के घर जाना चाहिए और मैं सिल्मान जी को बोलना चाहती हूँ कि मैं शारुक खान की बहुत बड़ी फैन हूँ और यू नेवर नो कभी मैं गई और कभी नो मैं अनुसली कुद को इमाजिन करती हूँ जब कि मैं बिग बॉस में जाओंगी तो मेरे पापा जी आएंगे मुझ से मिल ले मैं बह एक टाइम था एक क्रेस था बिग बॉस का जो अब साइमटनेसली बहुत कम हो गया है बिकॉस पहले ने एक नैचरल चीजें हुआ करती थी बिग बॉस को लेके बट अभी ने इस ओल अबॉट स्क्रिप्स उनको बताएं कि या जगडा करने से टी आरपी मिलेगी या थोड वो जो परसनालिटी ना उसको बोलते है एक परसनालिटी इतनी बबली जॉली बहुत कुछ था उनकी परसनालिटी में और फिर देखो अभी जैसे मुनावर वाला इंसिडेंट हुआ था जिसमें ईशा को अच्छी कासी डाट लगाई करन जोगर ने बटीक रिक्वाइट इतनी माचिस की तीली है हमारी इशा कि मतलब उसको सब जेगे जिल मुद्दा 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 बोलते हैं सब जगे उसको स्रीफ मुद्दा डून के जगड़े करवाने होते है और उसके बाद हाँ ठीक है मैं तो फीडबैक नहीं लेना दिया थींग अगर कोई आपक अगर जीशे के हो तो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं मारते तो यस खुद की लव लाइव इत्ती फॉट अप है और या देन समध के लिए मिल बूरा लगता है और मैं को अस लगता हुआ है इस लिकापट इशा का उसको डाट देती है और मैं को लगता है उसकी इजत ही पर लिए अपनी नहीं करते है तो बहुत बढ़ावा देती है तो इस लाइग उनौ बहुत फरक पड़ता है अपके घर से अगर आपको गलत चीज के लिए बढ़ावा में बहुत प्राओड हुआ हूँ है नोडव बहुत करते है उसको बहुत लेवल पर चलने आता है इस अभी फेक जो हैस्टाइग मैंने पढ़ा है मेरी एक फ्लंचर फ्रेंड है उनके उसमें तो इट इस उसका कहना आइशा और मुनावर तो भाई यह तो प्यार कर लो यह connection दिखा लो यह है डिसाइड कर लो ऐसा लगता हुआ हमको नहीं करते रह जाते हैं कि यार वह क्या ही है और मनारा मैडम तो शी केनाट गेट ओवर मुनावर फॉर हमारे यूट्यूबर सर्वों तो दिखी नहीं रहा है थिंग फैमिली उसके बाद जैनुवनली उनको एक काफी बड़ी न और रही बात अंकीता जी और विक्की भाया यार मुझे लगता है विक्की जैनुवनली बहुत जॉली है वो बाई नेचर होते हैं कोई-कोई लिटल फ्लटीश होते है बड़ इसका मतलब यह नहीं कि यह नहीं कि द्या गो टू सम एक्स्टेंड विट समन वो उनके नेचर में एचाज बात करना है थे फ्लट करना बड़ एक अंकी राज जी को बिलकुल इंग शीज जस बहुत ओवर रहें वो तूवर्ट विक्की बहुत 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 इनको बहुत इनको इनसेक्योर्टी स्क्यून जब आप खुदी वार बहुते हो कि है यूँ वर परफेक्ट सब्सक्राइब करना है यूँ आपको जबर्दस्ति इत्ता उसको फेसे बना कि वह एक्शली बहुत अप्वर्ट लगता हुझे है थीक है अंग्रीड हस्बर्ड वाइफ हो हां एक चीज मुझे विक्की जी की अच्छी नहीं लगी जब अंकीत आके उनको एक्केस करती ठी नों बहुत स्ट्रॉंग पर्सनालिटी से तो देजस्ट इसलिए इन में वह अंडेस्टनिंग की तो मुझे बहुत कमी दिखती है प्यार होगा में भी नो डाउट तभी तो इतने साल से टिक हैं तो आम अपकोर्स आम नोबडी टो कॉमेंट इस जस्ट माई अब्सर्वें में को बहुत अच्छी लगता है मैं तो रोने लगे थी जब वो एपिसोड में देखती हूं इशा के पापा है थे और उसने हग किया अपने पापा को मैंने जैनुर्णी कुद को इमाजन कर लिया किया कभी मैं लाइफ में बिपास गई पापा आये तो मैं तो काई का फ्र अच्छी जब मनारा की सिस्टर आई थी और जैनुर्णी फील्स लेक उसको कोई कीड़ा वीड़ा काड़ गया है वह सो मच ऑफ रियक्शन इना गो पता नहीं क्या ही था उनका वट इतने ही कंटेस्टेंट में विनिंग देखो ओनेसली अभी तो बिग बोली रहे हैं तो म मेरे साब से जो लास्ट बैस सीजन वोज ऑफ शेहनाज और सिद्दाथ तब तक के सीजन गौतम गुलाटी गोहर और राहुल महाजन इन सब के जो सीजन से डॉली विंद्रा वी स्टिल रिमेंबर देपर्सनाल्टी विद्बॉस क्योंकि देवर रियल देवर नाच्रल नाच्रली जो हैं इनको दिखाना ही नहीं है इनको बस यह कि भाई बस टी आरपी जगड़े से आती है लव एंगल से आती है बस खुद की जो परस्नाल्टी बहुत एक तो ही लोग कैमेरे कॉंशिस आदिस जागा है अंकीता जी कई बार मुझे से लगता है सीरियल ही चल र बोल रहे थी किया वह बोले कि जब उन्होंने बस आपको जो भी बोलना मुझे बोले मरे मॉम डट को ने विच इस करेक्ट लड़की की गलती आप लड़की को बोलो ना मॉम डट तक जाने वाली तो कोई बातली नहीं थी तो मेरे साब से तो बिग बोस आईदर अंकीता य बढ़ बाई